अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग का स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। मैं पहले ले ली हूँ नीचे पुराना कपड़ा, फिर रबड़ सीट, फिर मेन फैब्रिक। आप कोई भी कपड़ा से बना सकते हैं, मैं तो सूट का कपड़ा ली हूँ। अब सिलाई करके हम रेडी करके फिर आप लोग को मेजरमेंट बताऊंगी। मैं बनाऊंगी आज School bag. दो पीस में ली हूँ। अब इसका मेजरमेंट बताऊंगी। अट्ठारह इंच है इसकी लंबाई, चौदह इंच है इसकी चौड़ाई। अब यहाँ से हम तीन इंच पे निशान लगाऊंगी। सेम ऐसे उधर से भी हम तीन इंच पे निशान लगाऊंगी और ऐसे हम राउंड शेप दे दूंगी। ऐसे ही हम कटिंग कर लेंगे। कटिंग हो गई। अब दूसरे पीस को भी ऐसे ही रख के हम कटिंग कर देंगे। ऐसे ही कटिंग हो गया। अब जेब बनाने के लिए भी मैं रबड़ सीट से सिलाई करके रेडी कर ली हूँ। साढ़े ग्यारह इंच है लंबाई, साढ़े ग्यारह इंच है इसकी चौड़ाई। अब एक तरफ से कोई तरफ से मैं राउंड शेप दे दूंगी, थोड़ा सा राउंड शेप दे दी हूँ। मैं दो रनर डाल ली हूँ। इसकी लंबाई है अट्ठारह इंच। यहाँ से मैं फिर कपड़ा लगा के सिलाई कर दूंगी। कपड़ा आप ले सकते हैं कितना भी हो, फिर कटिंग करके निकाल देंगे, ऐसे फोल्ड करके ऐसे ही फिर सिलाई लगा लेंगे, पलट के भी सिलाई लगा लेंगे। सिलाई में लगा के रेडी कर ली हूँ। अब बीचों बीच से मैं लगाऊंगी निशान। यहाँ से भी हम बीचों बीच से निशान लगाऊंगी। अब ऐसे ही रख के हम सिलाई लगा लेंगे। सिलाई में लगा ली हूँ, फिनिशिंग भी कर दी हूँ साथों साथ। अब यहाँ से हम बीचों बीच पे लगाऊंगी निशान। ऐसे ही। अब इसको निशान से निशान मिला के अब हम चारों तरफ से ऐसे ही सिलाई कर देंगे। सिलाई में लगा के रेडी कर ली हूँ। एक जेब बन के मेरा तैयार हो गया है। अब यहाँ से हम निशान लगाऊंगी साढ़े चार इंच पे। यहाँ से हम कर दूंगी कटिंग। यहाँ पे भी हम एक जेब बना दूंगी। सिलाई में लगा दी हूँ, एक रनर भी डाल दी हूँ। यहाँ पे एक कपड़ा ले लूंगी। मेरे पास यही टुकड़ा था तुम लगा दे रही हूँ, आप कोई भी लगा सकते हैं इस पे। ऐसे ही लगा के सिलाई कर देंगे। जो ज़्यादा है उसको कटिंग करके निकाल दी हूँ। अब हम दूसरे पीस को लूँगी।
इसमें हम पीछे के तरफ़ पाइपिंग लगा के देखिए सिलाई, चौड़ाई तो सेम है, लंबाई है इसकी साढ़े ग्यारह इंच। पाइपिंग लगा के फिनिश कर दी हूँ, सिलाई में लगा ली हूँ। अब बनाएँगे बेल्ट। बेल्ट के लिए मैं फोम भी ली हूँ, मैं रबड़ सीट भी ली हूँ कि थोड़ा मोटा रहे। दो इंच है इसकी और ये छः इंच का चौड़ाई ले ली हूँ मैं कपड़ा। और चौड़, लंबाई है सत्रह इंच। ऐसे ही पलट के हम सिलाई लगा देंगे। सिलाई में लगा दी हूँ, एक तरफ़ से मैं फोल्ड करके भी सिलाई लगा दी हूँ। अब मैं ले ली हूँ बक्कल घटाने बढ़ाने वाला। चार इंच का मैं ली हूँ बेल्ट में से कटिंग करके। अब ऐसे ही लगा के मैं तो बेगी में से निकाल के लगा रही हूँ पुराने। ऐसे ही पकड़ के ऐसे ही सिलाई लगा देंगे। सिलाई में लगा दी हूँ, अभी ये भी मैं लगाऊँगी। बेल्ट सोलह इंच है इसकी लंबाई, मैं फोल्ड करके एक तरफ़ सिलाई कर दी हूँ। एक तरफ़ से ऐसे ही ऐसे सेम इसमें भी लगा देंगे। लगा दी हूँ। अब यहाँ पे हम बीचों बीच से निशान लगाऊँगी यहाँ पे। और यहाँ से हम दो इंच पे निशान लगाऊँगी। सेम ऐसे इधर भी हम दो इंच पे निशान लगाऊँगी। अब ऐसे ही रख के ऐसे सिलाई दोनों तरफ़ लगा लेंगे हम। ऐसे ही। सिलाई में लगा के रेडी कर ली हूँ। देखिए मेरा बन के रेडी हो गया है। यहाँ से हम निशान लगाऊँगी ग्यारह इंच पे। सेम ऐसे यहाँ से भी ग्यारह इंच पे निशान लगाऊँगी। अब यहाँ से हम नाप लेंगे। चौबीस इंच आ रहा है तो मैं एक इंच इस तरह ही लूँगी। अब मैं सिलाई करके पहले से रेडी कर ली हूँ। छः इंच है इसकी चौड़ाई। यहाँ से मैं कटिंग कर लूँगी इसमें से। अभी हम बीचों बीच पे लगाऊँगी निशान। ऐसे ही रख के फिर चैन को सिलाई कर लेंगे। सिलाई में कर ली हूँ और दो रनर भी डाल दी हूँ साथों साथ। अब यहाँ से भी हम नाप ले लेंगे। छत्तीस इंच आ रहा है मेरा, एक इंच इस तरह ही रहेगा। अब ऐसे ही रख के हम सिलाई लगा लेंगे, दाब सिलाई भी लगा देंगे। सिलाई भी मैं लगा दी हूँ, दाब सिलाई भी लगा दी हूँ।
एक कपड़ा से फिनिश भी कर दी हूँ साथों साथ। अब इसमें मैं लगाऊँगी बोरी और कपड़े से सिलाई करके रेडी कर ली हूँ, दस बाई दस की है इंच की। अब इसमें हम रबड़ डालूँगी, ये पतला है तो थोड़ा सा मैं डबल कर के डाल दूँगी। अब ऐसे ही रख के हम सिलाई लगा लूँगी बोतल रखने के लिए। सिलाई में लगा दी हूँ, जितना खींचना उतना खींच दीजिए। अब यहाँ से नीचे से मैं ऐसे ही नाप ले ले रही हूँ, दो इंच पे निशान लगा दे रही हूँ, तब मैं लगाऊँगी। ऐसे ही मैं चुन्नट डाल के सिलाई कर दूँगी, फिर ऐसे पलट के भी सिलाई कर दूँगी। सिलाई देखिए मेरा एकदम अच्छे से हो गया है। अब यहाँ से हम निशान लगाऊँगी बीचों बीच से। यहाँ पे तो निशान लगा हुआ है। अब ऐसे ही हम पकड़ के सिलाई लगा लेंगे, फिर ऐसे ही जॉइंट कर देंगे उधर की। देखिए मैं सिलाई लगा ली हूँ एक तरफ की, अब हम दूसरे तरफ भी रख के सिलाई ऐसे ही लगा लेंगे, ऐसे ही मिला के सिलाई मैं लगा दी हूँ और साथों साथ मैं फिनिशिंग भी कर दी हूँ एक कपड़ा लेके। अब आप लोग को हम पलट के बताती हूँ। देखिए सीधा कर दी हूँ मैं, एक जेब यहाँ पे मैं लगाई हूँ, एक जेब इधर है और एक जेब मैं अंदर के तरफ भी डाली हूँ। और यहाँ बोतल रखने की भी बनाई हूँ। वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट जरूर करना। ये school bag बनाने की आइडिया आप लोग को कैसा लगा, आप लोग को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।